नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे class 10 civics pol science के सेकंड चैप्टर संघवाद से रिलेटेड Most Important MCQs questions। ये चैप्टर हमने डिटेल में भी डिस्कस किया है। अगर आपने डिटेल वीडियो नहीं देखा तो पहले आप उस डिटेल वीडियो को देखिए। इसके लिए आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में आपको क्लास 10 Social Science का जीनियस बैच मिलेगा। वहाँ पर हमने सभी चैप्टर्स को वन शॉट वीडियो में डिस्कस किया हुआ है और उन चैप्टर्स में हमने फोकस किया कंसेप्ट के ऊपर। कंसेप्ट इस बार की रहेगा। कंसेप्ट अगर आपके क्लियर होते हैं तो आप इस बार डेफिनेटली 100% स्कोर कर सकते हो, बहुत आराम से, बड़े ईजिली तरीके से स्कोर कर सकते हो। आपको सिर्फ दो गलतियां नहीं करनी है इस बार। पहली चीज़ कि आप जो बड़ी गलती करने वाले हो, बहुत सारे बच्चे इस गलती को करने वाले हैं कि वो सीधे MCQs की प्रिपरेशन करें, सीधे वो MCQs के ऊपर जंप करें, तो यहाँ आपके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। आपने CBSE का Sample Question Paper अभी तक देख लिया होगा, जो हमने पिछला वीडियो था उसमें आपके साथ शेयर किया था। उसमें एक चीज़ आपने ऑब्जर्व की होगी, 90% जो आपके क्वेश्चन है वो कंसेप्ट बेस्ड है। 90% कैसे? कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं है, नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन नहीं है जिनको आप क्लेम कर सकते हो। ओनली 10% जो आपके क्वेश्चन है वो नॉलेज बेस्ड है या फिर फैक्चुअल क्वेश्चन है। तो अब यहाँ पर आप जो क्लेम करोगे तो उनको आप क्लेम कर सकते हो, कंसेप्ट है वो क्लेम नहीं हो पाएगा। ओके, तो ये गलती नहीं करनी है। आप चैप्टर्स को देखिए, आपके टोटल जो चैप्टर्स है इस बार अगर हम बात करें, जियो में आपके दो चैप्टर आ रहे हैं, दो चैप्टर आपके इको में आ रहे हैं, दो चैप्टर आपके पोल साइंस में आ रहे हैं, एक चैप्टर आपका हिस्ट्री में आ रहा है, सेवन चैप्टर्स आ रहे हैं। सेवन चैप्टर्स को आप एट आवर्स में उन वीडियोज़ के थ्रू अपने क्लियर कर सकते हो, सिर्फ आठ घंटे की बात है, ठीक। तो उसके बाद आपको MCQs करने हैं। तो अगर ये गलती नहीं की तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि आप हंड्रेड परसेंट स्कोर कर पाओ। दूसरी चीज़, जब आप MCQs करोगे तब भी आप एक चीज़ ध्यान रखनी है। MCQs बहुत सारी बुक्स मार्केट में अवेलेबल है, बहुत सारे वीडियोज़ अवेलेबल है। अब वीडियोज़ में ये नहीं कहूँगा कि वीडियोज़ आप यही देखिए बाकी मत देखिए, बाकी वीडियोज़ भी देखिए, लेकिन ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो Social Science का टीचर है उसी का आप वीडियो देखिए Social Science का, ओके। क्योंकि वहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रही है Social Science के Sample Paper और उन वीडियोज़ के साथ कि वहाँ पर फोकस किया गया क्वेश्चन कौन सी के ऊपर, व्हाट और वेन के ऊपर, क्या और कब, यानी कि जो फैक्ट्स है उनके ऊपर फोकस किया गया। जबकि आपके जो क्वेश्चंस आने 90% वो आने वाई, क्यों, उससे रिलेटेड। तो आप अगर ठीक से सही से क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस के लिए नहीं चूज करते हैं तो वहां पर भी आपकी प्रिपरेशन अधूरी रह जाएगी। ओके, तो चलिए बात करते हैं हम आज के इस एपिसोड की। तो यहाँ पर जितने भी आपके MCQs क्वेश्चंस दिए गए हैं, ये MCQs क्वेश्चंस आपके पिछले जो प्रीवियस ईयर्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आए हैं बोर्ड एग्जाम में, वहां से हमने लिए। दूसरा, आपके जो NTSE के प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम्स है 2015 से लेकर के पिछले साल तक के, वहां से हमने लिए। यानी ये जो क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन प्लस आपके NTSE एग्जाम दोनों के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। लेट्स बिगिन, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा इस चैप्टर को रिव्यू कर लेते हैं। ओके, कि इस चैप्टर में है क्या। संघवाद क्या है? एक प्रकार की शासन व्यवस्था होती है। संघवाद क्या होती है? एक प्रकार की ये शासन व्यवस्था है। इसमें जो सरकार के दो या दो से अधिक सत्र होते हैं, ठीक, बाकी और कुछ नहीं होता कि एक प्रकार की शासन व्यवस्था है। इसमें सरकार के दो या दो से अधिक सत्र होते हैं। जैसे इंडिया की बात करें तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसके बाद हमारी स्टेट गवर्नमेंट है, उसके बाद आपकी Local government आ जाती है। तो ये संघवाद हो गया। जैसे आपके स्कूल में होता है ना प्रिंसिपल सर या मैम, उसके बाद आपके क्लास टीचर, उसके बाद आपके क्लास मॉनिटर, तो वो लेवल हो जाते हैं। ऐसा ही यहाँ पर संघवाद में होता है। तो संघवाद में सरकार के कम से कम दो या उससे ज़्यादा लेवल होते हैं, पहली चीज़ ये संघवाद होता है। अब ये संघवाद कहाँ होता है? ज़्यादातर जो बड़े देश होते हैं वहाँ पर संघात्मक शासन प्रणाली होती है। ओके, वहाँ पर इसलिए होता है कि इतना बड़ा देश है तो उसमें अपने आप को या तो राज्यों में विभाजित कर दिया जाता है, ऑलरेडी उसमें कुछ राज्य होते हैं, तो वहाँ पर अलग अलग सरकारें होती है, मिलजुल करके वो कोशिश करती है कि देश का एक समान विकास हो पाए। अभी विश्व की बात की जाए तो अभी आज से चार साल पहले तक के जो हमारे पास फैक्ट्स अवेलेबल है, तो विश्व में 25 देश ऐसे हैं जहां पर संघात्मक शासन प्रणाली है। उसमें से ज़्यादातर देश है वो बड़े देश है, लेकिन बेल्जियम जैसे छोटे देश भी शामिल है जहाँ पे संघात्मक शासन प्रणाली है, लेकिन मोस्टली 99% बड़े देशों में संघात्मक शासन प्रणाली होती है। ठीक, तो समझ में आ गया कि संघ क्या होता है। अब एक और होती है एकात्मक शासन प्रणाली। एकात्मक शासन प्रणाली कौन सी होती है? वो इसके अपोजिट होती है कि छोटे देशों में सिर्फ एकात्मक शासन प्रणाली होती है, वहां पर सरकार का एक ही लेवल होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट होती है। नीचे या तो गवर्नमेंट होती नहीं, अगर होती है तो वो सिर्फ नाम की गवर्नमेंट होती है, वो ऑर्डर ऊपर से आते हैं उनको सिर्फ फॉलो करती है, उनके पास अपनी शक्तियां नहीं होती। जैसे श्रीलंका की बात करें, नेपाल, भूटान, यहाँ पे क्या एकात्मक शासन प्रणाली है। ठीक, और संघात्मक होती है बड़े देशों में, जैसे कि भारत में है, पाकिस्तान में है, या यूएसए की बात करें तो वहाँ पर संघात्मक शासन प्रणाली। ठीक, तो यहाँ पे आपका क्लियर हो गया होगा कि संघात्मक क्या और एकात्मक क्या। अब बात करें कि संघात्मक की और क्या विशेषताएं होती है। पहली विशेषता ये होती है कि इसमें सरकार के दो या दो से ज़्यादा लेवल होते हैं। ठीक, पहली चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। दूसरा ये कि इसमें सरकार के जो अलग अलग लेवल होते हैं उनकी शक्तियां भी संविधान के द्वारा विभाजित होती है, यानी कि इनकी शक्तियां क्या होती है, अलग अलग होती है। तीसरी प्रमुख विशेषता ये होती है कि इनके आय के जो साधन होते हैं, इनकम के जो सोर्सेज होते हैं, वो भी इनके सेपरेट होते हैं, अलग अलग होते हैं। ठीक, इसके साथ साथ ये एक ही नागरिक समूह पर शासन करती है, ये नहीं कि इनके नागरिक भी बंटे होंगे। जैसे हम दिल्ली के निवासी हैं तो हम दिल्ली वासी हैं, हम Local government है उसके भी नागरिक हैं, स्टेट गवर्नमेंट के भी नागरिक हैं और हम सेंट्रल गवर्नमेंट के भी नागरिक हैं। नागरिक एक ही रहेंगे लेकिन शक्तियां अलग अलग रहेगी, आय के साधन अलग अलग रहेंगे, न्याय प्रणाली भी एक ही रहेगी। जैसे अपने यहाँ पे हाई कोर्ट होते हैं राज्यों के, लेकिन सुप्रीम कोर्ट एक ही होता है। और इसका प्रमुख उद्देश्य क्या होता है संघात्मक शासन प्रणाली का? इसका उद्देश्य होता है कि देश में जो जो एकता है उसको बनाए रखना और साथ साथ एक समान विकास होना, क्योंकि बड़ा देश है, अगर एक ही प्रकार की सरकार रहेगी तो कई बार इतने बड़े देश को संभालना इतना आसान नहीं होता, तो इसलिए संघात्मक शासन प्रणाली को अपनाया जाता है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करते हैं कि संघ कितने प्रकार के होते हैं। तो संघ दो प्रकार के होते हैं। एक तो होते हैं Coming Together, ठीक, साथ आकर के संघ बनाना। Coming Together का मतलब है कि अलग अलग राज्य थे, अलग अलग देश थे, स्वतंत्र देश थे, वो साथ में आए और मिलकर के उन्होंने संघ बना लिया। ठीक, साथ में आए और मिलकर के उन्होंने संघ बना लिया, तो वो आ जाएगा Coming Together फेडरेशन। जैसे यूएसए, यूएसए में अलग अलग देश थे, आकर के उन्होंने अपना एक संघ बना लिया।
ओके, तो क्या हो गया, Coming Together फेडरेशन हो गया। ऐसे ही अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो वहाँ पर भी अलग अलग स्वतंत्र देश थे और साथ आकर के उन्होंने संघ बना लिया, तो यह है Coming Together फेडरेशन। दूसरा होता है होल्डिंग टुगेदर। होल्डिंग टुगेदर का मतलब कि एक साथ मिलकर के संघ बनाना, जिसमें देश एक था लेकिन उसने क्योंकि बड़ा आकार था तो प्रशासन के लिए खुद को राज्यों में बांट लिया, जैसे भारत ने किया है, पाकिस्तान ने किया है, बेल्जियम ने किया है, तो हो जाएगा हमारा होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन। तो ये दो प्रकार के होते हैं। अब जो नेक्स्ट टॉपिक दिया गया इस चैप्टर में वो दिया गया कि शक्तियों का विभाजन कैसे किया जाता है संघवाद में, भारत में कैसे किया गया। तो भारत में संविधान के द्वारा तीन अनुसूचियां दी गई, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। मूल रूप से तीन सूचियां दी गई। संघ सूची में जितने विषय दिए गए वो देश के लिए इंपॉर्टेंट है, उनके ऊपर कानून केवल और केवल संघ सरकार बना सकती है। उसके बाद आ जाती है आपकी राज्य सूची, उसमें जितने विषय दिए गए जो राज्य के लिए इंपॉर्टेंट है वो दिए गए, उनके ऊपर कानून केवल और केवल राज्य सरकार बनाएगी। तीसरी समवर्ती सूची, उसमें ऐसे विषय दिए गए जो दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे शिक्षा हो गया, ठीक, कॉमन विषय, दोनों ही सरकारें कानून बना सकती है, लेकिन अगर टकराव होगा तो केंद्र सरकार की चलेगी, ठीक। जैसे कि हम स्कूल की बात करें तो प्रिंसिपल सर या क्लास इंचार्ज दोनों के पास अपनी शक्तियाँ, अगर कोई टकराव हो जाए तो किसकी चलेगी, प्रिंसिपल सर या मैम की चले चलनी है ना, ऐसा ही यहाँ पर होता है। उसके बाद एक चौथी सूची भी है, वो है अवशिष्ट सूची, यानी जो विषय इन तीनों लिस्टों में नहीं शामिल था जब संविधान बना, जैसे साइबर लॉज नहीं थे, जो ऑनलाइन ठगी है उससे रिलेटेड कोई लॉज नहीं थे, तो जो विषय उन तीनों सूचियों में नहीं वो आ जाएंगे चौथी सूची में, उस पर भी कानून केंद्रीय सरकार बनाएगी, ठीक। तो ये सब कुछ यहाँ पर दिया गया। उसके बाद दिया गया हमारी भाषा नीति क्या रही है, तो हमारी भाषा नीति यानी कि कुछ एग्जाम्पल दिए गए कि संघवाद कैसे वर्क करता है। तो भाषा नीति में हमने देखा है कि हमने त्रिभाषा फॉर्मूला का अपनाया कि बच्चों को सिक्स्थ क्लास से हिंदी इंग्लिश के साथ साथ एक अपनी स्थानीय भाषा को पढ़ना जरूरी है। अपने यहाँ पे हिंदी हमारी स्थानीय भाषा मातृभाषा है, तो हमें दो ही भाषाएं पढ़नी होती है, ओके। साथ साथ हमने किसी भी भाषा को राष्ट्रीय भाषा घोषित नहीं किया, हिंदी हमारी राष्ट्रीय भाषा नहीं बल्कि कामकाज की भाषा है। और 22 भाषाओं को हमने अनुसूचित भाषा का दर्जा प्राप्त प्रदान किया है, यानी 22 भाषाओं में कोई भी विद्यार्थी वो अपनी स्टडी कंटिन्यू कर सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्जाम इनमें से किसी एक भाषा में दे सकता है, ठीक। उसके बाद हमने बात की थी जो दिया गया इस चैप्टर में, वो दिया गया है कि तीसरा जो टीयर है, थर्ड टीयर है, तीसरा जो सत्र है वो है स्थानीय सरकार। कि स्थानीय सरकार की बात करें तो हमने काफ़ी पहले आज़ादी के बाद स्थानीय सरकार को अपनाया था कुछ समय के बाद, लेकिन स्थानीय सरकार उन्नीस सौ बानवे तक नामात्र की थी। उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन होता है, उसके बाद स्थानीय सरकार में कई सारे बदलाव आते हैं और वो और ज़्यादा पावरफुल हो जाती है। जैसे अब वहाँ पर इलेक्शन रेगुलर होने लग गई, उनकी कुछ उनको शक्तियाँ दे गई दे दी गई, उनके आय के साधन फिक्स कर दिए गए, एक तिहाई पद है वो महिलाओं के लिए आरक्षित कर दी गई, ओबीसी एससी एसटी के लिए आरक्षण दिया गया, तो ये सब कुछ बदलाव आए। तो ये है आपका चैप्टर संघवाद। अब इसी से रिलेटेड हमें जो MCQ क्वेश्चन है वो डिस्कस करने हैं। अब मैंने छोटा सा रिव्यू दिया है, अब छोटे से रिव्यू के बाद भी आप 90% क्वेश्चन है वो अपने आप सोल्व कर पाओगे। आपको क्या करना है, मैं आपको क्वेश्चंस रीड करूंगा, समझाऊंगा, उसके बाद ऑप्शंस के ऊपर जाऊंगा और आपको गेस उससे पहले करना, मेरे आंसर देने से पहले, ताकि आपको भी मजा आए और फिर आपको काउंट करके स्कोर भी बताना है कि आपका स्कोर क्या रहा।
तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन कौन सा है वो संघवाद की प्रमुख विशेषताओं में से एक नहीं है। इसमें से एक ऑप्शन ऐसा है जो संघवाद की प्रमुख विशेषता नहीं है। पहला है सरकार के दो या दो से अधिक सत्र होते हैं, तो ये तो है बिल्कुल करेक्ट। दूसरा है कानून बनाने पर कर वसूलने और प्रशासन के विशिष्ट मामलों में प्रत्येक सत्र का अपना अधिकार क्षेत्र है, ये भी सही है, यानी कि हर किसी की अपनी शक्तियां हैं, ठीक। तीसरा, सरकार के प्रत्येक सत्र के अस्तित्व और अधिकार की संवैधानिक गारंटी है, ये भी सही है कि संविधान ने वो शक्तियां दी गई है, यानी कि संविधान के द्वारा वो शक्तियां दी गई है, ऐसा नहीं कि कभी भी कोई भी छीन सकता है। तीसरा है सरकार के किसी एक सत्र से संविधान को एक तरफा बदला जाना, तो ये विशेषता नहीं है। यानी अगर जो संघवाद है, संघीय देश है, तो उसमें अगर संविधान में बदलाव करना है तो उसमें एक सरकार है वो संविधान को नहीं बदल सकती। विशेष तौर पे बात करें जो संघ से संबंधित प्रावधान है उनको, उनमें कौन बदलेंगे, जो राज्य हैं और केंद्रीय सरकार है वो मिलकर के ही बदल सकते हैं। तो ये इसकी विशेषता नहीं है, तो इसमें आपका डी सही विकल्प रहेगा, यानी कि ये संघवाद की प्रमुख विशेषता नहीं है। यानी संघवाद की विशेषता क्या होती है कि संविधान के अगर मूल प्रावधानों में परिवर्तन करना है तो उसमें संघ यानी कि केंद्र और राज्य सरकार मिलकर के कर सकते हैं, अकेली कोई भी सरकार नहीं कर सकती। तो डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा पहले प्रश्न में। उसके बाद दूसरे प्रश्न को देखिए। दूसरा प्रश्न है कि भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को अनुसूचित भाषाओं का दर्जा दिया गया। ओके, ये हमें बताना है। तो इसमें चार विकल्प दिए गए, पहला है बीस, दूसरा इक्कीस, तीसरा बाईस, चौथा है तेईस। तो अब अनुसूचित भाषा क्या होती है, शेड्यूल लैंग्वेज होती है, यानी कि इनमें से किसी भी लैंग्वेज में यहाँ पर भारत में सरकारी कामकाज किया जा सकता है, किसी भी लैंग्वेज में शिक्षा प्राप्त की जा सकती है, किसी भी लैंग्वेज में सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम को दिया जा सकता है। ठीक, तो कितनी भाषाएं, तो ये है आपका सी करेक्ट ऑप्शन रहेगा। बाईस भाषाएं इनको अनुसूचित भाषाओं का दर्जा दिया गया, यानी कि बाईस भाषाओं को एक समान दर्जा प्राप्त है, यानी किसी भी भाषा को किसी दूसरी भाषा के ऊपर जबरदस्ती थोपा नहीं गया। ठीक, तो सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद तीसरा जो हमारा प्रश्न दिया गया, चलिए उसको देखते हैं। तीसरा हमारा प्रश्न है कि दो प्रकार के तरीके हैं, दो तरीके हैं जिनके माध्यम से संघों का गठन किया जाता है, यानी कि संघ कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, कौन से ये हमें बताना है। तो पहला तरीका है कि इसमें स्वतंत्र जो राष्ट्र होते हैं, स्वतंत्र जो राज्य होते हैं, वो एक बड़ी इकाई बनाने के लिए एक साथ आते हैं। ठीक, यानी कि एक है ये इकाई, इसको बनाने के लिए ये देश ये देश मिलकर के पास में आ गए और उन्होंने एक यूनियन बना ली। ठीक, एक तरीका ये है। दूसरा तरीका है कि जहां पर एक बड़ा देश है वो अपनी शक्तियों को राज्यों और राष्ट्रीय सरकार के बीच में विभाजित कर देता है, जैसे कि भारत ने किया, एक देश है लेकिन हमने राज्य बना दिए, इस वक्त अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश है। ओके, तो ये दूसरा तरीका है। उसके बाद तीसरा विकल्प दिया गया कि उपरोक्त दोनों ही तरीके जिससे संघों का निर्माण किया जा सकता है, और चौथा विकल्प हमें दिया गया कि इनमें से कोई नहीं, तो इसमें सही आपका विकल्प रहेगा सी, यानी कि दो प्रकार के संघ होते हैं और ये दोनों ही तरीके सही हैं।
उसके बाद चौथे प्रश्न को देखिए, चौथा जो हमारा प्रश्न दिया गया कि भारत में कितने प्रतिशत लोगों की मातृभाषा हिंदी है, ये हमें बताना है, ठीक। तो एनसीईआरटी की जो बुक है उसके अकॉर्डिंग हमें बताना है, हालांकि अभी जो परसेंटेज है थोड़ा सा बढ़ चुका है। तो इसमें पहला विकल्प दिए गए 35%, 35%, दूसरा 40 40%, तीसरा 45 45% और चौथा विकल्प दिया गया है वो है 50%, 50%। तो इसमें सही विकल्प आपका रहेगा बी 40%, ठीक। हालांकि अब थोड़ा सा परसेंटेज ऊपर जा चुका है, लेकिन हमें एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही अपने आंसर्स को देना है। तो 40% जो लोग हैं उनकी मातृभाषा हिंदी है। हालांकि अभी की बात करें तो देश का ऐसा कोई कोना नहीं है जहां पर हिंदी बोली या समझी ना जाती हो। उसके बाद पांचवा प्रश्न है, फिफ्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, कि इनमें से कौन सा कथन गलत है ये हमें बताना है जो संघवाद से संबंधित है। पहला है कि आमतौर पे संघवाद में सरकारों के कम से कम दो सत्र होते हैं, सही बात है, बिल्कुल करेक्ट। दूसरा है दोनों सरकारों के सत्र एक दूसरे से स्वतंत्र अपनी शक्तियों का आनंद लेते हैं, ये भी सही है, उनकी अपनी अपनी अलग अलग शक्तियां होती है, ये भी ठीक है। संघीय प्रणाली में एक राज्य सरकार की अपनी शक्तियां होती है, ये भी सही बात है, राज्य सरकार की खुद की शक्तियां होती है जो राज्य सूची में दी जाती है। चौथा है कि एक संघीय प्रणाली में राज्य सरकार केंद्र सरकार से अधिक शक्तिशाली होती है, तो ये सही नहीं है, यानी कि केंद्र सरकार है या तो वो शक्तिशाली होती है और कुछ देशों में राज्य और केंद्र सरकार के पास एक बराबर लगभग शक्तियां होती है, ठीक। तो इसमें जो ये बात की गई कि राज्य सरकार ज़्यादा शक्तिशाली है तो ये सही नहीं है, करेक्ट नहीं है, तो ये हमारा सही आंसर रहेगा, यानी कि इनमें से गलत जो कथन दिया गया है वो गलत कथन है आपका डी, ठीक। उसके बाद छठा हमारा प्रश्न है, चलिए उसको देखते हैं। छठा प्रश्न दिए गए संघीय प्रणाली के मूल उद्देश्य क्या होते हैं, यानी कि संघ जो बनाए जाते हैं या संघवाद की स्थापना की जाती है तो क्या उद्देश्य होते हैं। पहला, देश की एकता को सुरक्षित रखना और बढ़ावा देना, बिल्कुल सही बात है, देश की एकता को बढ़ावा देना, उसको सुरक्षित रखना, इसके लिए संघ का गठन किया जाता है ताकि अच्छे तरीके से शासन को चलाया जा सके। दूसरा है क्षेत्रीय विविधता को समायोजित करना, जैसे भाषा के आधार पे या संस्कृति के आधार पे विविधता होती है तो उनको एक अलग राज्य के तौर पर उनको अलग शक्तियां दे दी जाती है ताकि किसी प्रकार का भेदभाव ना हो, तो ये भी एक उद्देश्य होता है, ये भी सही बात है। तीसरा, विभिन्न समुदायों के बीच में शक्तियों को साझा करना, ये सही विकल्प नहीं है। क्यों? क्योंकि शक्तियों के साझाकरण के लिए संघ होना जरूरी नहीं है, कई सारे और भी तरीके हैं जिनसे शक्तियों का बंटवारा किया जा सकता है। ओके, डी ऑप्शन दिए गए ए और बी दोनों, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर डी रहेगा, ए और बी दोनों उद्देश्य होते हैं संघवाद के गठन करने के। उसके बाद सातवां प्रश्न दिए गए, चलिए सातवें प्रश्न को देखते हैं। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन संघ एकात्मक सरकार के संबंध में गलत है। ठीक, संघात्मक सरकार की हम बात करें लेकिन इसका ऑपोजिट होता है एकात्मक सरकार जो छोटे देशों में होती है। तो इनमें से एक कथन है वो एकात्मक सरकार के संबंध में सही नहीं है, यानी कि गलत है, वो हमें फाइंड आउट करना है। तो सरकार का केवल एक ही सत्र होता है या उप इकाइयां केंद्र सरकार के अधीन होती है। पहला तो इन्होंने दिया कि इसमें एक ही प्रकार की सरकार होती है और अगर उसमें उप इकाइयां होती है, नीचे की सरकार होती है, तो वो केंद्र सरकार के अधीन होती है, उनकी अपनी कोई शक्तियां नहीं होती। तो ये तो सही है बिल्कुल ठीक। दूसरा है केंद्र सरकार प्रांतीय सरकार को आदेश पारित कर सकती है, ये भी सही है क्योंकि उसमें सब कुछ सारी शक्तियां वो केंद्र सरकार के पास होती है।
तीसरा, एक राज्य सरकार केंद्र सरकार के प्रति जवाबदेह होती है, ये भी सही है, ठीक, क्योंकि जो राज्य सरकार पहली बात तो होती नहीं, अगर होगी तो केंद्र सरकार है उसी की जी हजूरी करेगी, ठीक, उसी के अकॉर्डिंग उनको कार्य करना होगा। चौथा है, राज्य सरकारों की शक्तियां संविधान द्वारा गारंटी शुदा होती है, तो ये सही नहीं है, क्योंकि राज्य सरकारों के पास अपनी कोई शक्तियां नहीं होती एकात्मक सरकार में। ओके, तो डी विकल्प है वो एकात्मक सरकार से संबंध में सही नहीं है, ठीक। उसके बाद आठवां जो हमारा प्रश्न दिया गया, चलिए उसको देखते हैं। एट्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया कि भारत का संविधान मूल रूप से इसके लिए प्रावधान किया गया है। भारत के संविधान में किसके लिए प्रावधान किया गया, यानी कि यहाँ पे हमें चार विकल्प दिए गए कि सरकार की दो स्तरीय प्रणाली होगी, ठीक। दूसरा विकल्प है कि सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली होगी। दो स्तरीय प्रणाली मतलब कि सरकार दो प्रकार की सरकार होगी, केंद्र सरकार और राज्य सरकार, ये हमारे संविधान में दिया गया है। दूसरा है कि सरकार में त्रिस्तरीय प्रणाली होगी, यानी कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार, तीन प्रकार की सरकारें होगी। तीसरा विकल्प है एकल स्तरीय प्रणाली होगी कि एक ही प्रकार की सरकार होगी। और चौथा है कि भारतीय संविधान में कहा गया कि चार स्तरीय प्रणाली होगी, ठीक। तो हमें बताना कि भारतीय संविधान में मूल रूप से किसकी बात की गई, तो इसमें सही विकल्प रहेगा ए, सरकार की दो स्तरीय प्रणाली है उसकी बात की गई है। यानी जो तीसरे प्रकार की सरकार है, जो स्थानीय सरकार है, उसका मूल संविधान में कहीं पर कोई जिक्र नहीं है, उसको हमने बाद में अपनाया था। ओके, तो इसमें ए विकल्प आपका सही रहेगा, क्योंकि भारतीय संविधान में सिर्फ दो प्रकार के सरकारों की बात की गई थी, केंद्र सरकार और राज्य सरकार की, जब मूल संविधान हमारा बनकर के तैयार हुआ था। तो ए आपका सही विकल्प रहेगा। उसके बाद नौवां प्रश्न दिया गया, चलिए उसको देखते हैं। नाइन्थ हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश है वो साथ रहकर संघ, होल्डिंग टुगेदर का उदाहरण नहीं है। होल्डिंग टुगेदर जिसे मैंने बताया था कि उसमें एक बड़ा देश होता है और वो प्रशासन अच्छे तरीके से करने के लिए अपने आप को राज्यों में विभाजित कर लेता है, वो होता है होल्डिंग टुगेदर संघ, ठीक, साथ रहकर संघ का उदाहरण। तो इसमें भारत भी इसी प्रकार का संघ है, ठीक, बेल्जियम, स्पेन ये भी इसी प्रकार के संघ है, स्विट्जरलैंड है वो इस प्रकार का संघ नहीं है, वो Coming Together का एग्जाम्पल है। इसमें छोटे छोटे अलग देश थे जिन्होंने मिलकर के एक देश का गठन किया, एक संघ का गठन किया। तो डी हमारा करेक्ट आंसर रहेगा, डी हमारा सही विकल्प रहेगा, ठीक। उसके बाद दसवां हमारा प्रश्न दिया गया, चलिए इसको देखते हैं। दसवां जो हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा साथ आकर संघ का उदाहरण नहीं है, Coming Together का। Coming Together जैसे बताया कि अलग अलग देश थे वो मिलकर के कहें कि चलो हम एक देश बना लेते हैं, एक यूनियन बना लेते हैं, तो होते हैं Coming Together, ठीक। आज़ाद देश थे मिलकर के संघ बना लिए। जैसे अगर हम बात की बात करें तो यहाँ पे बांग्लादेश, यहाँ भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका कहेंगे चलो एक देश बनाते हैं, तो होगा Coming Together फेडरेशन, ठीक। तो इसमें से एक देश है जो Coming Together का एग्जाम्पल नहीं है। तो पहला विकल्प दिया गया भारत, दूसरा यूएसए, तीसरा स्विट्जरलैंड, चौथा ऑस्ट्रेलिया। तो ये तीनों है वो Coming Together के एग्जाम्पल हैं। तो इसमें भारत है वो होल्डिंग टुगेदर का संघ है, ठीक, एक देश है उसको हमने राज्यों में विभाजित किया, तो ए हमारा करेक्ट आंसर रहेगा, यानी कि भारत है वो Coming Together का एग्जाम्पल नहीं है। उसके बाद इलेवंथ हमारा क्वेश्चन दिया गया, इलेवंथ क्वेश्चन को देखिए कि संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, नाइनटीन के आधार पर इनमें से कौन सा गलत है ये हमें बताना है, इनमें से कौन सा है जो करेक्ट नहीं है। ठीक, तो 1992 का जो संविधान संशोधन था बहुत इंपॉर्टेंट था, ये सेवेंटी थर्ड संविधान संशोधन था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन था। इसके तहत जो Local government थी, स्थानीय सरकार थी, तीसरी, तीसरे सत्र की जो सरकार है उसको शक्तिशाली बनाया गया था। तो काफ़ी सारे नए बदलाव किए गए थे, तो उसमें से बताना है कि कौन सा बदलाव उसमें नहीं था। एक चौथाई पद महिलाओं के लिए आरक्षित है, इसके तहत पहला विकल्प दिया है। दूसरा विकल्प दिया है स्थानीय सरकार के निकाय के लिए नियमित चुनाव होने चाहिए, इस बात का प्रावधान किया गया था, बिल्कुल सही है कि जो चुनाव है पहले वो नियमित समय पे नहीं होते थे, कभी पाँच वर्ष, दस वर्ष, पंद्रह वर्षों में होते थे, अब फिक्स कर दिया गया पाँच वर्ष मतलब पाँच वर्ष में होने ही होंगे। दूसरा, इसमें स्थानीय सरकार में एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई, तो ये भी सही है। और तीसरा, राज्य चुनाव आयोग इन चुनावों को संपन्न करवाएगा, यानी कि राज्य चुनाव आयोग का गठन किया गया, ये भी सही है। इसमें जो पहला विकल्प है वो सही नहीं है। इसमें कहा गया कि एक चौथाई पद है वो महिलाओं के लिए आरक्षित है, जबकि एक चौथाई नहीं बल्कि एक तिहाई यानी कि तैंतीस प्रतिशत जो पद है वो महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए। तो हमारा ए विकल्प है वो करेक्ट नहीं है, इसमें एक चौथाई की जगह एक तिहाई होता तो ये करेक्ट होता, तो ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद ट्वेल्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया, बारहवां प्रश्न है कि पूरे जिले का प्रशासन कौन संभालता है, जिले का मुखिया कौन होता है। तो पहला विकल्प है सरपंच होता है, दूसरा मेयर होता है, तीसरा जिला मजिस्ट्रेट या फिर जिला कलेक्टर होता है, चौथा सत्र न्यायाधीश होता है। तो इसमें सही विकल्प आपका सी रहेगा, इसमें जिला मजिस्ट्रेट कुछ राज्यों में डीएम होते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और कुछ राज्यों में डीसी होते हैं जो डिस्ट्रिक्ट के हेड होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। ओके, तो डीसी या फिर डीएम है वो जिले के मुखिया होते हैं। उसके बाद थर्टींथ हमारा क्वेश्चन रहेगा, तेरहवां हमारा प्रश्न है, किस अवधि में देश के कई राज्यों में क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का उदय हुआ था? कि देश में कई राज्यों में, एक आध राज्य की बात नहीं करें, कि कई राज्यों में क्षेत्रीय राजनीतिक दल जो प्रांतीय दल थे उनका उदय था और वो शक्तिशाली बन गए थे। तो किस काल में हमें बताना है? तो यहाँ पे 1990 के बाद की अवधि, दूसरा विकल्प है 2000 बाद की अवधि में, तीसरा 1980 के बाद की अवधि में और चौथा 1960 के बाद की अवधि में। पहले तो ये समझ लीजिए क्षेत्रीय दल कौन से होते हैं कि वो दल जिनका एक ही राज्य में या एक या एक के अलावा दो राज्य हो गए कि उनमें उनका दबदबा होता, वोट बैंक वही होता, बाकी बाहर उनको कोई नहीं पूछता। ठीक, तो वो क्षेत्रीय दल कहलाते हैं। जैसे पंजाब में अकाली दल है वो क्षेत्रीय दल है। ठीक, ऐसे हम बिहार के काफ़ी सारे राजनीतिक दल हैं, जैसे लोक जनशक्ति पार्टी हो गई, क्षेत्रीय दल है। ओके, राष्ट्रीय जनता दल है वो भी अब क्षेत्रीय दल है, समाजवादी पार्टी है वो भी क्षेत्रीय दल है। ठीक, तो ये क्षेत्रीय दल होते हैं। तो इनका मुख्य तौर पर उदय कब हुआ था, कब शुरुआत हुई थी कि इनकी बाढ़ आ गई थी? तो सही विकल्प रहेगा 1990 के बाद के दशक में क्षेत्रीय दल है उनकी बाढ़ आ जाती है, यानी कि बहुत सारे नए क्षेत्रीय दल है वो सत्ता में आते हैं, राज्यों में शक्तिशाली बन जाते हैं, उनका वोट वोट बैंक है वो अच्छा खासा मजबूत हो जाता है। तो ये आपका सही विकल्प रहेगा।
उसके बाद चौदहवां हमारा प्रश्न दिया गया, फोर्टीन्थ जो प्रश्न है कि ग्रामीण स्थानीय सरकार किस नाम से जानी जाती है। जो स्थानीय सरकार होती है वो दो प्रकार की होती है, एक तो ग्रामीण स्थानीय सरकार होती है, एक शहरी स्थानीय सरकार होती है। जो ग्रामीण स्थानीय सरकार होती है उसको किस नाम से जानती है ये हमें बताना है। तो पहला विकल्प है इसको जिला परिषद भी कहते हैं, इसको पंचायत समिति बोलते हैं, तीसरा इसको पंचायती राज कहते हैं, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही विकल्प आपका रहेगा सी, इसको पंचायती राज व्यवस्था या पंचायती राज भी कहते हैं। ओके, जो ग्रामीण स्थानीय सरकार है उसको क्या बोलते हैं, पंचायती राज। तो सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद फिफ्टींथ आपका क्वेश्चन रहेगा, फिफ्टींथ जो पंद्रहवां प्रश्न है, पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली का कौन सा हिस्सा नहीं है ये हमें बताना है। ठीक, कि उसमें तीन स्तरीय प्रणाली होती है, जैसा कि हमने चैप्टर में भी डिस्कस किया, तो उनमें से एक है जो उसका हिस्सा नहीं है। पहला विकल्प दिया है नगर पालिका, दूसरा ग्राम पंचायत, तीसरा ब्लॉक समिति और चौथा है जिला परिषद। तो इसमें सही जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा ए। ए जो है वो शहरी जो तृतीय लेवल की सरकार होती है, शहरी जो स्थानीय सरकार होती है उसका हिस्सा होता है, ये शहरों में होती है। तो ये पंचायती राज में शामिल नहीं होगी, यानी कि ग्रामीण स्थानीय सरकार में शामिल नहीं होता। गांव में होता है, पहले पंचायत समिति होती है, फिर दो या तीन गाँव की ब्लॉक समिति होती है, फिर लगभग दस पंद्रह बीस गाँव की जिला परिषद बनती है। ठीक, तो इस प्रकार से उनके तीन लेवल होते हैं। क्लियर, तो ऐसे ये शामिल होते हैं पंचायती राज में, जबकि नगर पालिका वो शहरी जो निकाय होते हैं उसमें शामिल होता है। उसके बाद सिक्सटीन्थ हमारा सोलहवां प्रश्न है, उसको देखिए। सोलहवां प्रश्न दिया गया, नगर निगम के प्रमुख को क्या कहते हैं, ये हमें बताना है। ठीक, तो नगर निगम के प्रमुख को क्या कहते हैं, तो चार विकल्प दिए गए। पहला मेयर कहते हैं, दूसरा चेयरमैन कहते हैं, तीसरा सचिव कहते हैं, चौथा प्रधान कहते हैं। तो इसमें सही विकल्प रहेगा मेयर कहते हैं। ठीक, जैसे शहर है, अगर छोटा शहर है, यानी कि छोटे का मतलब है कि होना तो बड़ा चाहिए तभी उसमें नगर निगम होगा, तो उसमें अगर ज़्यादा बड़ा नहीं है शहर तो उसमें से एक ही नगर निगम चुना जाएगा। सभी लोग वोट डालेंगे और वोट डाल वोट डालने के बाद डायरेक्ट जो वोटिंग होगी उससे जो मेयर है वो चुना जाता है। और दूसरा ये कि जैसे दिल्ली जैसे बड़े शहर है तो वहाँ पे कई नगर निगम होते हैं, तो हर नगर निगम से एक मेयर को चुना जाता है। ओके, मेयर उस नगर निगम के कर्ता धर्ता होते हैं, एक तरीके से वो उस नगर निगम के प्रधानमंत्री की तरह ही होते हैं। उसके बाद सत्रहवां हमारा प्रश्न दिया गया, सेवनटीन्थ हमारा क्वेश्चन है, पंचायती राज की प्रणाली में शामिल है, क्या कुछ शामिल होता है ये हमें बताना है। तो पहला इसमें ग्राम शामिल होते हैं, ब्लॉक और जिला सत्र तीन लेवल शामिल होते हैं। दूसरा इसमें ग्राम और राज्य सत्र दो लेवल शामिल होते हैं। तीसरा इसमें ग्राम, जिला और राज्य तीन लेवल शामिल होते हैं। चौथा इसमें ग्राम, राज्य और उसके बाद केंद्रीय सत्र तीन लेवल होते हैं। तो इसमें सही जो हमारा विकल्प रहेगा इसमें तीन लेवल होते हैं। पहला होता है गांव, ग्राम, दूसरा होता है ब्लॉक और तीसरा होता है जिला। ठीक, यानी कि गांव की एक पंचायत होती है, उसके बाद ब्लॉक समिति होती है, उसके बाद जिला परिषद होती है। तो ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा।
उसके बाद एटीन्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, अठारहवां हमारा प्रश्न है कि जब केंद्र और राज्य सरकारों से शक्तियां छीन ली जाती है और स्थानीय सरकार को दे दी जाती है तो उसे क्या कहा जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके सिलेबस में आपके इस चैप्टर में दिया गया है। तो इसमें पहला विकल्प है इसको वितरण कहेंगे, यानी कि शक्तियों को वहां से लेकर के दूसरी जगह पे वितरित कर दिया गया, बांट दिया गया। दूसरा इसको कहेंगे केंद्रीकरण, सेंट्रलाइजेशन कहेंगे। तीसरा इसको पुनर्गठन कहेंगे, रीऑर्गेनाइजेशन कहेंगे। चौथा इसको कहेंगे विकेंद्रीकरण, Decentralisation ऑफ पावर कहेंगे। तो इसमें सही विकल्प रहेगा, इसको बोलते हैं सत्ता का विकेंद्रीकरण, Decentralisation ऑफ पावर, शक्तियों का विकेंद्रीकरण कहेंगे। यानी कि केंद्रीकरण तो हो गया एक जगह इकट्ठा होना, विकेंद्रीकरण हो गया बांटना, तो ये बांटना है, ठीक। तो इसमें डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद नाइनटीन्थ आपका क्वेश्चन दिया गया, उन्नीसवां हमारा प्रश्न है कि भारत सरकार की भाषा नीति के संबंध में सही कथन को हमें चुनना है कि क्या सही कथन है, ठीक। अंग्रेजी हमारी राष्ट्रीय भाषा है, क्या ये सही है? ये तो बिल्कुल सही नहीं है। दूसरा, नागरिक किसी भी भाषा को राष्ट्रीय भाषा के रूप में चुनने के लिए स्वतंत्र है, हम अपनी अपनी राष्ट्रभाषा डिक्लेयर कर सकते हैं, ऐसा भी सही नहीं है। तीसरा, हिंदी हमारी राष्ट्रीय भाषा है, ऐसा आपने बहुत सी बार पढ़ा या सुना होगा, तो ये भी आपका सही विकल्प नहीं है। डी है, भारत के संविधान ने किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा घोषित नहीं किया है, तो ये आपका सही विकल्प है। हमारे देश की कोई भी राष्ट्रभाषा नहीं है, बाईस भाषाएं जो अनुसूचित भाषाएं हैं, और हिंदी और अंग्रेजी हमारी कामकाज की भाषा है, राष्ट्रभाषा कोई नहीं है, तो डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ये हमारी भाषा नीति की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है। उसके बाद बीसवां हमारा प्रश्न दिया गया, चलिए उसको देखते हैं। बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची का विषय नहीं है? जैसा आपको बताया था मैंने रिव्यू जब किया था तो आपको बताया था कि तीन सूचियां होती है। संघ सूची जिसमें कानून कौन बना सकता है, केंद्र सरकार बना सकती है। राज्य सूची जिसके ऊपर कानून केवल राज्य सरकार बनाएगी, और समवर्ती सूची जिस पर कानून दोनों बना सकते हैं। अब संघ सूची में वो विषय आते हैं जो पूरे देश के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक, वो विषय आते हैं संघ सूची में और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही कानून बना सकते हैं। तो हमें इनमें से बताना है कौन सा विषय जो संघ सूची में नहीं आता। पहला विदेश मामले, ये तो पूरे देश के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये तो संघ सूची का है। दूसरा मुद्रा, ये भी संघ सूची का है, ओके। तीसरा बैंकिंग, ये भी संघ सूची का है। चौथा है कानून व्यवस्था, कानून व्यवस्था है ये समवर्ती सूची में आता है, ओके, यानी कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार मिलकर के इसमें कार्य करते हैं, ओके। तो इसमें आपका डी सही विकल्प रहेगा, डी है आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद इक्कीसवां हमारा प्रश्न दिया गया ट्वेंटी फर्स्ट, चलिए उसको देखते हैं। इक्कीसवां प्रश्न है कि समवर्ती सूची में दिए गए विषय पर अधिनियम यानी कि कानून बनाने का अधिकार किसके पास होता है? तो पहली होगी संघ सूची जिसके ऊपर कानून बनाता है केंद्र सरकार, दूसरी होगी राज्य सूची जिसके ऊपर कानून बनाती है राज्य सरकार, ओके। अब ये तीसरी सूची है समवर्ती सूची, इस पे कानून कौन बना सकता है? तो विकल्प देखिए, पहला केवल राज्य बना सकता है, दूसरा केवल संघ बना सकता है, तीसरा राज्य और संघ दोनों बना सकते हैं, चौथा हमारा ऑप्शन दिया गया है इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर आपका रहेगा सी, राज्य और संघ केंद्र सरकार दोनों बना सकते हैं इनके ऊपर कानून, जैसे कि शिक्षा हो गया, ठीक। अगर टकराव हो जाए तो क्या होगा, अगर दोनों ने कानून बना लिए तो किसका कानून लागू होगा, केंद्रीय सरकार का, ठीक। और अगर टकराव ना हो तो जिसने भी कानून बना दिया वो चलता रहेगा, क्लियर। उसके बाद बाईसवां हमारा प्रश्न है ट्वेंटी सेकेंड, चलिए उसको देखते हैं।
बाईसवां प्रश्न है, वर्तमान में बेल्जियम में किस प्रकार की सरकार है, ये हमें बताना। पहले चैप्टर में भी हमने इसी के बारे में डिस्कस किया था, यहाँ पर भी एग्जाम्पल दिया गया। तो बेल्जियम में किस प्रकार की सरकार है? पहला इसमें एकात्मक सरकार है, दूसरा तानाशाही सरकार है, तीसरा इसमें राजतंत्रात्मक सरकार है, चौथा इसमें संघात्मक सरकार है। अब देखिए कि संघात्मक सरकार में क्या होता है, सरकार के दो या दो से ज़्यादा लेवल होते हैं, तो वहाँ पर दो से ज़्यादा लेवल है, वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट है, फिर राज्यों की अपनी सरकार है, फिर तीसरे प्रकार की सामुदायिक सरकार भी है, है ना, तो वहाँ पर संघात्मक सरकार है। ठीक, डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद तेईसवां हमारा प्रश्न दिया गया, ये भी बिल्कुल आसान है कि निम्नलिखित में से किस देश में एकात्मक सरकार है, वो हमें बताना है। संघात्मक नहीं है बल्कि एकात्मक सरकार है। तो पहला है श्रीलंका, दूसरा विकल्प है भारत, तीसरा है बेल्जियम और चौथा है अमेरिका। तो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा श्रीलंका। श्रीलंका में एकात्मक सरकार यानी कि सरकार का केवल एक ही लेवल है, क्योंकि छोटा सा देश है, हरियाणा के जितना पूरा देश है, तो इसलिए वहाँ पे स्टेट वगैरह की नीड ही नहीं है। उसके बाद चौबीसवां हमारा प्रश्न है, चौबीसवां प्रश्न दिया गया, गाँव के मुखिया को क्या कहा जाता है, ये हमें बताना है। तो पहला विकल्प दिया गया कि उसको सरपंच कहा जाता है, दूसरा उसको पंच कहा जाता है, तीसरा उसको मेयर कहा जाता है, चौथा उसको पार्षद कहा जाता है। तो इसमें सही जो आंसर रहेगा वो रहेगा ए, उसको सरपंच कहा जाता है। हालांकि कुछ राज्यों में प्रमुख भी कहा जाता है, प्रमुख या प्रधान भी कहा जाता है, लेकिन मुख्य तौर पे सरपंच के नाम से ही जाने जाते हैं। उसके बाद पच्चीसवां हमारा प्रश्न है, चलिए उसको देखते हैं। पच्चीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान में अविष्ट या अवशिष्ट शक्तियां हैं वो किसके पास होती है? अब अवशिष्ट शक्तियां क्या होती है कि एक तो होगी आपकी संघ सूची, दूसरी होगी आपकी राज्य सूची, तीसरी होगी आपकी समवर्ती सूची, तीन होगी ना। संघ पे केंद्र सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बनाएगी, जो राज्य सूची है उसके ऊपर स्टेट गवर्नमेंट कानून बनाएगी, समवर्ती सूची के ऊपर ये दोनों ही कानून बना सकते हैं। अब एक जो आपकी अवशिष्ट रेसिड्यूरी जो लिस्ट होती है उस पर कानून कौन बनाएगा ये हमें बताना है। तो पहले तो हमें समझना है कि रेसिड्यूरी लिस्ट क्या है कि इन तीनों सूचियों में जो भी विषय नहीं आता वो बचा हुआ विषय है वो इसमें आएगा। ओके, जैसे संविधान जब बना था तो उस वक्त कंप्यूटर वगैरह इंटरनेट वगैरह नहीं होते थे, तो उनके कानून भी नहीं बने थे, ठीक। तो अब उन वो विषय किस में आएगा, वो आएगा इस अवशिष्ट सूची में। तो ये किसके पास होती है, इन विषयों पर कानून कौन बनाएगा ये हमें बताना है। तो पहला केंद्र सरकार के पास ये सूची होती है, ये शक्तियाँ होती है, दूसरा राज्यों के पास होती है, तीसरा केंद्र और राज्य दोनों के पास होती है, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प रहेगा ये केंद्र सरकार के पास होती है, यानी कि अवशिष्ट सूची में जो विषय आते हैं वो विषय केंद्र सरकार के पास होंगे और उनके ऊपर कानून केवल और केवल जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, संघीय सरकार है, वही बना सकती है। उसके बाद छब्बीसवां हमारा प्रश्न दिया गया, चलिए उसको देखते हैं। छब्बीसवां हमारा प्रश्न है, पंचायती राज विषय है, ठीक, किस सूची में आता है? पंचायती राज विषय किसमें आता है? जो पंचायती राज है तो इसमें दिया गया पहला विकल्प ये केंद्रीय सूची में, दूसरा राज्य सूची में, तीसरा ये समवर्ती सूची में, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो ये राज्य सूची में आता है, ठीक, किसमें आता है? ये राज्य सूची में आता है। हालांकि समवर्ती सूची के तहत इसको शामिल किया गया था, लेकिन उसमें फेरबदल किया गया तो उसमें अब ये राज्य सूची में है। राज्य सूची मतलब जो राज्य सरकार है वो इन पंचायती राज व्यवस्था है इनको देखेगी, इनके चुनाव की व्यवस्था करेगी, ओके, इनके लिए जो फंड है उसकी व्यवस्था करेगी। तो इसमें बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा।
उसके बाद हमारा सताइसवां प्रश्न रहेगा। सताइसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? ठीक, समवर्ती सूची जो तीसरी सूची है जिसमें दोनों ही कानून बना सकते हैं। ओके, तो इसमें पहला है कृषि, दूसरा पुलिस, तीसरा रक्षा और चौथा है शिक्षा। इसमें से जो कृषि है वो राज्य सूची में आता है, पुलिस है ये भी राज्य सूची में आता है, जो रक्षा है ये केंद्रीय सूची में आता है, रह गया हमारा डी, ये समवर्ती सूची में आता है, यानी कि केंद्र और राज्य सरकार दोनों ही इस पर कानून बना सकते हैं। तो ये समवर्ती सूची का विषय है। उसके बाद अट्ठाईसवां हमारा प्रश्न दिया गया, अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सूची में नहीं है? हमें ये बताना है कि कौन सा विषय जो राज्य सूची में नहीं आता है। पहला है जेल, दूसरा सिंचाई, तीसरा सुरक्षा, चौथा है कृषि। तो इसमें सही विकल्प रहेगा जो सुरक्षा है वो राज्य सूची में नहीं आता, क्योंकि सुरक्षा है वो पूरे देश के लिए महत्वपूर्ण है, तो वो आएगा संघ सूची में। ठीक, उसके बाद उनतीसवां जो हमारा प्रश्न दिया गया, उनतीसवां प्रश्न है कि एक संघीय राष्ट्र में न्यायपालिका एक अंपायर के रूप में कार्य कैसे करती है, ये हमें बताना है। ये आपके Sample Question Paper है, उसमें भी यही सेम टाइप का क्वेश्चन लिया गया कि एक संघीय राष्ट्र होता है उसमें न्यायपालिका उसको अंपायर कहा जाता है, कैसे क्यों कहा जाता है। तो सही विकल्प हमें चुनना है कि केंद्र और राज्य जो सरकार होती है ये केंद्र और राज्य पर न्यायपालिका शासन करती है, यानी कि उनको उनसे ऊपर होती है, उनके ऊपर शासन करती है, ये तो बिल्कुल नहीं है, ऐसा नहीं है। दूसरा है केंद्र और न्यायपालिका मिलकर के कार्य करते हैं, यानी कि वो शासन करते हैं, तो ये भी सही विकल्प नहीं है। तीसरा, न्यायालय के न्यायालय है जो वो संविधान के मूल ढांचे को बदल सकता है, ये भी सही विकल्प नहीं है क्योंकि उसमें बदलाव संसद करती है। चौथा, न्यायालय संविधान की व्याख्या करने के लिए शक्ति का प्रयोग करते हैं, तो ये सही विकल्प है क्योंकि जैसे अंपायर क्या करते हैं, जब भी विवाद होते हैं वो बताते हैं कि रूल क्या है, नियम क्या है। ऐसे ही संविधान में क्या लिखा है उसको अगर लेकर के कंफ्यूजन हो तो ये काम कौन करता है, ये कोर्ट करता है, वो बताता है कि ये कहा गया है इसमें, ये सही तरीका है, इसको ऐसे करना है। ओके, इसलिए न्यायालय को अंपायर कहा जाता है। क्लियर, तो डी आपका सही आंसर रहेगा। उसके बाद तीसवां हमारा प्रश्न दिया गया, तीसवें प्रश्न को देखिए, थर्टीथ हमारा क्वेश्चन है, इसमें कॉलम ए को कॉलम बी से मैच करना है। ठीक, तो कॉलम ए दिया गया, जो हमारा फर्स्ट कॉलम दिया गया, कॉलम ए में देखिए यहाँ पे दिया गया सूचना प्रौद्योगिकी, तो ये किसमें आता है, ये आएगा अवशिष्ट विषय में आएगा, अवशिष्ट सूची में। ठीक, जो पुलिस है वो राज्य सूची में आएगी, जो आपकी शिक्षा है वो समवर्ती सूची में आएगी, जो आपकी रक्षा है वो संघ सूची में आएगा, यानी कि फर्स्ट का आपका फोर्थ हो जाएगा, सेकंड का आपका थर्ड हो जाएगा, थर्ड का आपका फर्स्ट हो जाएगा और फोर्थ का आपका सेकंड हो जाएगा। तो इसमें ए जो आपका आंसर है वो सही रहेगा। ठीक, ए आपको क्या करना है, इसमें जैसे आपको सोल्व करोगे इस टाइप के क्वेश्चन को तो कैसे करोगे, आपको जैसे इसके सामने यहाँ पे मैच किया तो कंफ्यूज हो जाओगे। आपको सूचना प्रौद्योगिकी है ये फोर्थ आएगा तो इसके सामने आपको फोर्थ लिख लेना है। पुलिस है ये राज्य सूची में आएगा तो इसके सामने आपको थर्ड लिख लेना है। शिक्षा है ये समवर्ती सूची में आएगा तो इसके आगे दो लिख लेना है। ठीक, जो शिक्षा है ये आपका तीसरा जो है किसमें आएगा, पहली सूची में, एक मिनट, समवर्ती सूची में आएगा, ये एक नंबर पे। और उसके बाद जो रक्षा है वो आपका संघ सूची में आएगा, तो दो नंबर। तो ऐसे लिखोगे तो थोड़ा सा कंफ्यूजन नहीं रहेगा, अगर आपने जैसे मैंने मैच किया ऐसे करोगे तो गड़बड़ रहेगी। ओके, तो इसमें आपका ए करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट जो हमें क्वेश्चन दिए गए ये है आपका इकतीसवां प्रश्न। ये जो आपके क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, थर्टी और थर्टी फर्स्ट, ये क्वेश्चन आपकी अभी का जो Sample Question Paper है जो मैंने मॉर्निंग में पब्लिश किया है इसे थोड़ी देर पहले, तो उसमें भी ये आया हुआ है एज इट इज़. तो यहाँ पे देखिए ये दिया गया कि शिवानी है वो केंद्र सरकार में भर्ती के लिए आयोजित परीक्षा में शामिल होना चाहती है, ठीक, शामिल हो रही है शिवानी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई जॉब निकली उसमें एग्जाम दे रही है, ठीक। आठवीं अनुसूची में उल्लेखित कितनी भाषाओं में वह परीक्षा देने का विकल्प चुन सकती है, ये हमें बताना है कि आठवीं अनुसूची में कुछ भाषाएं हैं, ठीक, जितनी भाषाएं दी गई उनमें वो एग्जाम दे सकती है, सभी में दे सकती है ना। तो हमें बताना है कि आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं जिसमें वो एग्जाम दे सकती है। तो इसमें ऑप्शन दिए गए, पहला एटीन, दूसरा है ट्वेंटी वन, तीसरा है ट्वेंटी टू और चौथा है ट्वेंटी फाइव यानी कि पच्चीस। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका रहेगा सी, बाईस भाषाएं, ट्वेंटी टू जो भाषाएं हैं उसमें वो एग्जाम दे सकती है। उसके बाद थर्टी सेकेंड जो हमारा क्वेश्चन दिया गया बत्तीसवां प्रश्न है। बत्तीसवां प्रश्न नीचे दिए गए प्रश्न में दो कथन दिए गए, एक अभिकथन है और दूसरा कारण आर दिया गया, ठीक, एक अभिकथन ए और दूसरा उसका कारण आर दिया गया। हमें इनको पढ़ना है और उसके बाद सही विकल्प है उसका चयन करना है, ठीक। तो चलिए पहले हम अभिकथनों को पढ़ते हैं, उसके बाद सही विकल्प का चयन करेंगे। तो इसमें पहला दिया गया अभिकथन है कि भारत में प्रत्येक राज्य अपनी राजकीय भाषा को चुन सकता है, सही बात है। दूसरा कारण दिया गया भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, ये भी सही बात है। लेकिन ये जो कारण बी दिया गया ये ए की व्याख्या तो नहीं कर रहा ना, सही तो है लेकिन व्याख्या नहीं कर रहा। तो इसमें सही विकल्प क्या रहेगा, सही विकल्प हमारा बी रहेगा कि ए और आर दोनों सत्य हैं, लेकिन आर जो है वो ए की सही व्याख्या नहीं है, ठीक। तो ये आपका बी करेक्ट आंसर रहेगा। अब इस टाइप के क्वेश्चन है उनको कैसे करना होता है, सही तरीका क्या होता है कि आपको पहले ए को रीड कीजिए, ठीक, रीड करके आपको ये देखना है कि सही है या नहीं है, ठीक, तो वो देखना होता है। फिर बी को रीड कीजिए, उसको देखिए कि सही है या नहीं। ये करने के बाद फिर आपको फाइंड आउट करना है कि क्या ये उसको एक्सप्लेन कर रहा है, उससे रिलेटेड है, रिलेटेड है, ये आपको लास्ट में फाइंड आउट करना है। तो उसके बाद आप सही करेक्ट ऑप्शन है उसको चूज कर पाओगे। तो यहाँ पर हमें दोनों ही क्योंकि ये करेक्ट हैं, लेकिन जो बी है वो ए को सही से एक्सप्लेन नहीं कर रहा, तो हमारा बी करेक्ट आंसर आएगा, जिसमें ए और आर दोनों करेक्ट हैं, लेकिन आर है वो ए की करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट हम क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट जो अगला हमारा प्रश्न दिया गया तैंतीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प साबित करता है कि भारत एक अर्धसंघीय देश है।
यानी कि पूर्ण संघीय देश नहीं है। इसमें पहला विकल्प दिया गया कि केंद्र सरकार के पास अधिक शक्तियां हैं, ऐसा है, और ये यानी कि आमतौर पे जो संघीय देश होते हैं उसमें बराबरी की शक्तियां होती हैं, लेकिन अपने यहाँ पर केंद्र सरकार के पास ज़्यादा शक्तियाँ। दूसरा, केंद्र के पास अवशिष्ट शक्तियाँ भी हैं। अवशिष्ट शक्तियाँ मतलब जो बची कुची शक्तियाँ वो भी केंद्रीय सरकार के पास है। तीसरा, केंद्र राज्यों के पास समान शक्तियाँ, ऐसा तो है नहीं। और चौथा, केंद्र के पास मुद्रा और रेलवे जैसे महत्वपूर्ण विषय भी है, ये भी सही बात है। तो इसमें से पहला, दूसरा और चौथा है, ये जो विकल्प है ये प्रूव करते हैं कि भारत एक अर्ध संघीय देश है, क्योंकि यहाँ पे केंद्र सरकार है वो ज़्यादा शक्तिशाली है। तो पहला, दूसरा और चौथा जो विकल्प दिए गए ये दिए गए बी में, तो बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा थर्टी फोर्थ क्वेश्चन दिया गया, चलिए उसको देखते हैं। चौंतीसवां प्रश्न है, चौंतीसवां प्रश्न दिया गया कि भारतीय संविधान में संघवाद के सिद्धांत के बारे में सही कथनों की पहचान करना है। ठीक, कि संघवाद के सिद्धांत के बारे में सही कथन कौन सा, ये हमें पता लगाना है। तो पहला कि भारत ने जो संविधान है उसने भारत को राज्यों का संघ घोषित किया, ये भी सही बात है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में सत्ता का बंटवारा संविधान की मूल विशेषता, ये भी सही बात है। शक्तियों का बंटवारा है वो संविधान में किया गया कि केंद्र सरकार की क्या शक्तियां रहेगी, राज्य सरकार की क्या रहेगी, ये भी सही बात है। सत्ता की साझेदारी की इस व्यवस्था में बदलाव करना आसान है, ये सही कथन नहीं है। संसद स्वयं इस व्यवस्था को परिवर्तित कर सकती है, अकेले नहीं कर सकती, ये भी सही बात नहीं है, क्योंकि इसमें विधानसभा का भी शामिल होना आवश्यक रहेगा। तो इसमें पहला और दूसरा विकल्प सही है, यानी कि आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद पैंतीसवां प्रश्न है, उसको देखिए। थर्टी फिफ्थ जो क्वेश्चन दिया गया, पैंतीसवां प्रश्न है कि हिंदी के अलावा कितनी भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया, ये हमें बताना है। हिंदी के अलावा, तो यहाँ पर आप एक एक बार अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाइए और देखिए कौन सा सही विकल्प रहेगा। पहला बीस, दूसरा इक्कीस, तीसरा बाईस और चौथा है तेईस। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका इक्कीस रहेगा, क्योंकि अनुसूचित भाषाएं कितनी है वो है बाईस। इसमें पूछा हिंदी के अलावा, हिंदी को छोड़ दें, एक कम कर दें तो कितनी रह गई, इक्कीस भाषाएं। ओके, तो इस टाइप के ट्रिकी क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में रह सकते हैं। तो इसमें बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद छत्तीसवां हमारा प्रश्न दिया गया, थर्टी सिक्स है कि भारत में पंचायती राज को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मान्यता प्रदान की गई थी। पंचायती राज व्यवस्था को मान्यता प्रदान तो यूं नहीं कह सकते, उसको शक्तिशाली बनाया गया था, ये भी प्रश्न हो सकता है। तो इसमें पहला तिहत्तरवां संविधान संशोधन, दूसरा चौरानवा, तीसरा है बहत्तरवां और चौथा है आपका पिचहत्तरवां, यानी कि seventy third, ninety fourth, seventy second और सेवेंटी फिफ्थ। ठीक, तो इसमें से करेक्ट आंसर आपका रहेगा ए, जो सेवेंटी थर्ड था, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यानी कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन था, उसमें पंचायती राज व्यवस्था को मजबूत किया गया था, उसको एक तरीके से मान्यता दी गई थी। तो ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद थर्टी सेवन्थ हमारा प्रश्न दिया गया, सैंतीसवां प्रश्न है भारत में किस राज्य का अपना अलग संविधान था जो अब ये प्रावधान समाप्त हो गया? ओके, ये हमें बताना है। तो इसमें चार विकल्प दिए गए, जम्मू कश्मीर, केरल, पंजाब और तमिलनाडु। इसमें करेक्ट आंसर रहेगा ए, जम्मू कश्मीर का अपना अलग संविधान था। हालांकि अब वो प्रावधान है वो ख़त्म कर दिया गया क्योंकि जम्मू कश्मीर अब एक राज्य नहीं है बल्कि उसके स्थान पर दो केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया गया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। उसके बाद अड़तीसवां हमारा प्रश्न है, अड़तीसवें प्रश्न को देखिए, अड़तीसवां प्रश्न दिया गया भारतीय संविधान में उल्लेखित सूचियां कौन कौन सी है। ओके, तो इसमें दिया गया पहला है संघ सूची उसमें है, दूसरा राज्य सूची है, तीसरा उसमें समवर्ती सूची है, चौथा दिया गया उपयुक्त सभी। तो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी डी, यानी कि तीनों सूचियां हमारे संविधान में उल्लेखित है। उसके बाद उनतालीसवां हमारा प्रश्न है, चलिए उसको देखते हैं। उनतालीसवां प्रश्न है, विश्व के कौन से देश साथ आकर संघ बनाने की पद्धति पर गठित है, यानी कि साथ आकर के संघ बनाना, साथ आकर के संघ बनाना मतलब Coming Together फेडरेशन, ठीक, तो उस पद्धति पर यह गठित है। इसमें पहला यूएसए, दूसरा ऑस्ट्रेलिया, तीसरा स्विट्जरलैंड, चौथा है उपरोक्त सभी। तो डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ये तीनों ही देश क्या है, इसमें अलग अलग स्वतंत्र देश थे, उन्होंने मिलकर के अपना एक संघ बना लिया है। ओके, तो ये साथ आकर संघ बनाने की पद्धति पर गठित देश है। उसके बाद चालीसवां हमारा प्रश्न दिया गया, फोर्टीथ जो क्वेश्चन दिया गया, चालीसवां प्रश्न है, भाषा की विविधता के आधार पर किस देश का नाम सबसे ऊपर आता है, यानी कि किस देश में सबसे अधिक भाषाई विविधता पाई जाती है, सबसे ज़्यादा भाषाएं बोली जाती है। पहला चीन, दूसरा भारत, तीसरा है विकल्प आपका पाकिस्तान, चौथा है रूस। तो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा भारत। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में 1300 के आसपास भाषाएं जिनको अलग अलग लोगों ने अपनी मातृभाषा का नाम दिया, 1300 भाषाएं बहुत ज़्यादा हो जाती है। ओके, तो भारत में भाषाई विविधता अधिक पाई जाती है। उसके बाद इकतालीसवां हमारा प्रश्न है, इकतालीसवां प्रश्न दिया गया, इनमें से किस देश में एकात्मक सरकारें पाई जाती है, एकात्मक सरकार पाई जाती है हमें बताना है। तो इसमें है इंग्लैंड, दूसरा जापान, तीसरा है चीन और चौथा उपरोक्त सभी। तो इसमें डी करेक्ट आंसर रहेगा। इन तीनों ही देशों में एकात्मक सरकार है, इंग्लैंड में भी एकात्मक सरकार है, जापान में भी एकात्मक है। चीन बहुत बड़ा देश है लेकिन फिर भी यहाँ पर संघात्मक शासन नहीं है बल्कि एकात्मक सरकार ही पाई जाती है। ओके, तो डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन दिया गया बयालीसवां प्रश्न है, पंचायती राज में महिलाओं के लिए कितने पद आरक्षित किए गए ये हमें बताना है। तो इसमें आधे पद, दूसरा तीन चौथाई पद, तीसरा विकल्प दिया गया एक तिहाई पद और चौथा विकल्प है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा एक तिहाई, यानी कि तैंतीस प्रतिशत जो पद है वो महिलाओं के लिए रिजर्व्ड है, आरक्षित है, उन पर केवल महिलाएं ही चुनाव लड़ सकती है पंचायती राज व्यवस्था में। उसके बाद तिरालीसवां हमारा प्रश्न दिया गया, फोर्टी थर्ड जो क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेशों पर शासन कौन करता है ये हमें बताना है। ठीक, पहला है राज्य सरकार, दूसरा सामुदायिक सरकार, तीसरा संघ सरकार, चौथा है कोई नहीं। तो इसमें सही करेक्ट आंसर रहेगा संघ सरकार। जैसे कि नाम से पता चल रहा है केंद्र शासित, यानी कि केंद्र सरकार है उसके अंडर में आएंगे ये।
क्लियर। उसके बाद फोर्टी फोर्थ जो चवालीसवां प्रश्न है, चलिए उसको देखते हैं। चौवालीसवां प्रश्न है, एक ऐसे देश का नाम लिखें जिसमें संघवाद नहीं है, ये हमें बताना है। इसमें पहला विकल्प दिया गया भारत, दूसरा स्विट्जरलैंड, तीसरा अमेरिका, चौथा चीन। तो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा चीन। चीन संघीय देश नहीं है, बड़ा देश है, लेकिन फिर भी वहाँ पे संघात्मक शासन प्रणाली नहीं है, एकात्मक शासन प्रणाली ही पाई जाती है। तो चीन डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद पैंतालीसवां हमारा प्रश्न दिया गया, पैंतालीसवां प्रश्न है कि भारतीय संघ में वर्तमान में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है, ये हमें बताना है। ठीक, वर्तमान की बात करनी है। तो इसमें विकल्प दिए गए, पहला है अट्ठाईस राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं, दूसरा अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तीसरा उनतीस राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं, चौथा इसमें उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश है। ये आपका लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का और इसका आंसर मैं नहीं देने वाला, आप देने वाले हो। कमेंट करके बताइएगा कि वर्तमान में भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं। ओके, तो ये था हमारा आज का एपिसोड जिसमें हमने सेकंड चैप्टर जो आपका Civics Pol Science का संघवाद, उससे related most important questions discuss किए और ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट बहुत हेल्पफुल रहने वाले हैं। ये चैप्टर हमने डिटेल में भी डिस्कस किया, अगर आपने डिटेल में इस वीडियो को नहीं देखा तो पहले आप डिटेल में इस चैप्टर को देखिए और बहुत मज़ेदार है। फिफ्टी मिनट्स में हमने पूरे चैप्टर को निपटाया। जैसे कि आपको पहले बताया था, आठ घंटे में आपका टर्म वन की Social Science आप डिटेल में समझ सकते हो। तो डिटेल में चैप्टर को डिस्कस कीजिए, MCQs कीजिए, बस हो गया। हंड्रेड परसेंट लेकर के आना है और ले सकते हो आप। आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट MCQs की वीडियो के साथ।